आयना की बात करी गई वहां पर के आपको लग रहा है कि राहूल गांधी जो बयान बाजी कर रहे है वाकी में आ प्र अपश्चान से आदम है थे उनको यह फ्लैट ढाया है अब का दिस्तान भी कांग्रेस से बनाया है विद्धि चीनी भाई-भाई-बाई के नारा खुब ल भारत जोडेंगे सरदारों का खून बहाया कोंग्रेश चम्डों ने और घायल है मेरा गुर्दवारा अब ये भारत जोडेंगे मंदिर तूटी मंदिर तूटी मनी मज्जित तब तुम खामोसत है और कहा था था तब ये भाई support जोडेंगे और मोदी जी ने रामराज जला के दिखा दिया आज अपने देश में सड़के देखलो हॉस्पिटल देखलो वंदे भारत टेन देखलो किसानों को 6,000 रुपए सलाना देखलो सोचाले देखलो आयुस्तमान योजना देखलो अपने देश की अर्थविवस्ता देखलो तमाम भारत का करके बटवारा अभी यह भारत जोड़ेंगे जिन्ना जीता नहरू भारा अभी यह भारत जोड़ेंगे धारा 370 लाकर आग लगाई घाती में और मौमिन ने पंडित को मारा अभी यह भारत जोड़ेंगे हिंदी चीनी भाई-भाई के नारे खूब लगाये ते गव ये भारच जोडेंगे मंदिर तूटी मंदिर तूटी बनी मझी तब कुम खामोश से और कहा था तब ये भाईचारा अब ये भारच जोडेंगे वहीं क pension जामिया में चली जाए एक भी मंदिर नहीं मिलेगा पूरे जामिया में ना जाकिन नगर में ना बटला हाउस में न साइन भाग में ना एक भी गुरुद्वारा मिलेगा ना चर्च जहां इनकी संख्या जादा हो जाते हुआ हिंदूों को दबा देते हैं इसमें विकल्स ख़टबंदन इडिया गड़ गांदी की विचार पर आकर बढ़ रहा है मोधी का विचार देश के लिए कर च्ट रहा है महातमा गादी का विचार था कि हिंदुस्तान में रामराज जाए और मोधी जी ने रामराज जलाके दिखा दिया आज अपने देश में सरके देख लो हॉस्पिटल देख लो वंदे भारत टेन देख लो किसानों को 6,000 रुपे सलाना देख लो सोचाले देखलो आयुस्तमान योजना देखलो अपने देश की अर्थवेवस्ता देखलो तमाम चीजे देखलो कॉंग्रेस जब तक थी नो साल दस साल कॉंग्रेस थी अपने भारत की अर्थवेवस्ता ग्यानों अस्तान पे थी परतान मंत्र यह उखता है और दस पर ही उत्र है लेकिन इधर से उत्र यहां की आर्थ वावस्तानी उखता नहीं आगी अंगल कहां रहे हैं कि दिखेंगे इन्दू मुसलमाना की बाद मैं नहीं करूंगा मैं तो इंदू मुसलम सारे बाई बाई मैं नहीं कर सकता मैं इंदू लेकिन मैं नहीं करूंगा सुनो एक बात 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 एक बात सुनो मेरे सगी जिजाजी डिसीपी है जब मुकस्मिर में कॉंटेक्ट नमबर देता हूं मिला लो और कल पर सु मेरे बाहन जाके लटका हुआ था जब आये जम ऐसे बाते चल गई उन्होंने ये कहा कि कांग्रेस के टेम में हमारे आथ बंग थे बोला हम अगर एक किसी को गोली भी मारनी होती ना परमिशन लेते हैं दिली तक भोनाता फिर जाते फिर मारते हैं और आप छूट देना के जो दिखे बहुत कर दो काम सबसे बड़ी बात अगर नहीं है आपको रिलेटिव होगा अर्मी में या फोज में एर में निकुम्राइब और वहां के वहां के जो जाके जो लोग थे महाँ पर गड़री वगरा जो बेड़ बक्री चराते हैं वो अपने उसमें अब चाहिना वाले उसको जाने नहीं देते हो काते हमारा इलाका है आप बैक जाईए यह एड़ोकेट साहब मुझे यह बताईए कॉंग्रेस की सरकार ने पूरा तिबबत गवा दि जिन्पिंग की हिम्मत नहीं हुई कि मोधी से आखे मिला ले यह बात करें राहूल गादी के पास कोई पूरूप नहीं है बस हवा हवाई बाते हैं जब सेंट तारिस में हमारा देश आजाद हुआ लोग के पास कपड़ा नहीं था पहनने के लिए कपड़ा नहीं था वोन हुआ पड़ाएlles नोच के बाज़ांग दिती हैं & इन्होंने जो पाकिस्तान से आद में ठाल मियरत फ्राट है O पाक below 13 of theorrーツ आनि आहंूने कंणे को नटाया है मतावके मताओ किस्ना भाना यह जैजिन बनवाए अगर एक मुस्लिम के बच्चे को कोई बच्चा हिंदू का मार देता है तो राउल गांदी की पूरी फोज चली जाती है कश्मीर में एक हिंदियों के बच्चे को मुस्लिम टीशर में इसला मारा कि उस बच्चे की मजबूरी हो गई थी बचाने की के उसे होस्पिटल में बढ़ती करवाना वहां क्या हुआ था राउल गांदी कहा गई उसकी फोज इतनी दोरी राजनी थी है इनकी इससे तंता अन क्या है एक मुस्लिम को सब्सक्राइब कर रहा है उसको उसको बांद के पेड़ के बांद के पढ़ाई करते हैं तो क्या कर रहे थे बताएए यह पैसाब करने की बात करते हैं कॉंग्रेस के राज में नहीं होगे था एक भी एक भी जवाग्रेस के राज में खुशाल था रहसको उसको बेगार अगर यह बाबा भीम आवंबेटकर बढा तो वह मौधी जीने बढ़ा एक जिनको वे पूचते हैं और बांते हैं रविजास पगवान बोलते हैं उनका खौट भवया मंदिर बढ़ने जा रहा हैं, तो डैटी जीने को उस्रा की, बथा कॉंगरेश क्या है, उनके संचकर्थी कि संपाल किया, सुनिएए एक मिनेट, अचारा कम शुँदधा, देखियेंगा हुआराट का एक मिनेट, एक मिनेट, एक मिनेट, एक मिनेट सुनि महिने का समेशे से आज विपक्ष का गठ बंदन अपनी मीटिंग कर रहा है कल भी मीटिंग होगी कहा जा रहा है कि इस मीटिंग में अभी तय होगा कि किसे कितनी सीटे मिलेगी और कहीं ने कहीं कौन हमारा चेहरा होगा जंता की बीच में किसे लेके जारे आपको क्या लगता ना इंडिया का आज आप फमज्यक इंडिया गठवंदन के हुआ आखिर क्या आप अताप पड़ी थी कि अलग-अलग विचार धारा के लोग अलग-अलग वैचारिक मतभेद रखने वाले लोग आज एट प्लेट फॉर्म पे मैं उसका उधारन आपको बताता हूँ जहां भी जिफ भी राज माप उधारन ले लिजे चाहे आप गोवा ले लिए चाहे महाराश्चा ले लिए चाहे आप करनाटका ले लिए चाहे आप जारकन ले लिए चाहे आप दिल्ली ले लिए जहां जहां भी भारती जनता पार्टी को वहां की राज की जनता पूरी तरीके फिनकार देती है पूरी तरीके फत्ता विहीन कर देती है तो भारती जनता पार्टी अपने राज जिपाल के तहट अपने अपफर फाही के तहट काला अध्या देफ ला करके वहां के राज की जंता के फमिधान की वहां के अधिकारों का हनन करते हैं पूरी तरीकेफ उनको मतलब पावर विहीन करते हैं तो एक तो ये बात दूफरी जो जो भी आज ये लोकतंत्र है मुझे अधिकार भारत का फ़मिधान देता है कि मुझे ये अधिकार है कि अपने फरकार फे फ़वाल पूछने का जिफ आकांचाओं पे मैंने आपको वोट किया था मेरा अधिकार बंद मैं आप फ़वाल पूछो और जो ये कहते हैं कि इनुने इतना वड़ा प्रश्टाचार किया इफ लिफ इसकारी डिपार्टेंड के मंद्तरी भूबना देते हैं तो यह हाफ एंधिवेर एक डिमोक्रीक को डीकार हैए पांच फालो के एक इक डिमोकरैफिक 26 दलों के लोग वहाँ पे नेता हो लेकिन आज वो जो गठ बंदा ने लगभग 25 पे 45 करों लोगों का गठ बंदा ने कफमीर फिलेकर के कन्या कुमारी तक वहाँ प्रतिनित कर रहे हैं पंजाब फिलेकर के महाराष्टा तक वहाँ प्रतिनित कर रहे हैं क्या मोधी कहने फे हमारे महिलाओं के फुरच्छा ठीक हो जाएगी क्या क्या मोधी मोधी कहने फे बेरोजगारी दूर हो जाएगी क्या क्या फिलेंडर के दाम चार फोर उपए हो जाएगे क्या क्या दाल और तेल की कीमते फोर उपए का अंदर हो जाएगी क्या हैं यहाँ करते हैं वहां पर 50,000 रुपई भीजने के बाद वहाँ के लोगों के घर में महतेर चारपर उप यह कौन फाप देश चलाना चाह रहे हैं जेकिन बीजे भी कहा रही है देखिए रक्षा बंदन का तोफ़ा दिया है बैनों को की 200 रुपए हमने गैस लेंडर पर कम कर लिया टमाटर जो महंगाई थी वो हमने कम कर दी कॉंग्रेज यह जो गटबंदन बना है इसमें कहीं ने ़ेकिन अगर यह फंबिधानन होता जनतन्त चाहुत है और तब जाजो की जजमेंटने बोला की डिल्ली के अंदर बड़ा ही स्टेट कुलियर है लेकिन आपने क्या किया एक अध्यादेव लाकर के पूरे के पूरे डिफीजन चेंज कर दिया और जो भारती जनता पार्टी वाले कह रहे हैं कि ये हो गया वो गया आप एक बात बताईए कि अगर एक डेटा है मेरा डेटा नहीं है ये किंद फरकार की डेटा है मोधी जी के डेटा है कि अगर आप 5,000 रुपए कमाते हैं तो देव के 10 परफिन लोगों में आपका अफ्थान आता है तो अब एक बात बताईए कि पची फजार उपए जो कमाता है उसकी इफ्थिती क्या है क्या वो चार फ़र उपए फिलेंडर ले फकता है क्या है जो हमारी